Hello everyone, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल sanvi vlog में। तो मैं यहाँ पर पास्ता बनाने जा रही हूँ। आज हमारे बच्चों को मन है पास्ता खाने को, तो आज मैं पास्ता की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो चलिए चलते हैं बनाने। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सब, मैंने प्याज, शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर यहाँ पर सब सब्जियों को धोकर बढ़िया से वॉश करके यहाँ पर चॉप कर कर रख लिया है। और यहाँ पर हरा मटर है थोड़ा सा और एक हरी मिर्च है। और मुझे तीखा कम बनाना है इसलिए मैं एक मिर्ची ली हूँ और आप सब अधिक ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने पास्ता को बॉईल कर कर छान लिया है छन्ने में और मैंने सेम कढ़ाई बैठा दिया हुआ है। इसमें सरसों तेल मैंने ऐड किया हुआ है और एक हरी मिर्च ऐड कर दिया हुआ है। तो हरी मिर्च चटक जा रही है तो हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने प्याज को ऐड कर दिया हुआ है इसमें। तो यहाँ पर मैंने प्याज को ऐड कर दिया हुआ है, देख सकते हैं आप सब। और हल्का सा इसे भुनेंगे प्याज को। तो फ्रेंड्स, आप लोग हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर प्याज हमारा हल्का सा रोस्ट हो चुका था, इसमें मैंने गाजर ऐड कर दिया है और हरा मटर, शिमला मिर्च, ये सब सब्जियाँ जो मैंने काट कर रखा हुआ था इस सबको इसी में ऐड कर लेंगे। और इसे ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, बस थोड़ा सा हल्का ही इसका क्रंचीनेस बना रहे इसमें, बस हल्का ही इसे भून लेना है। और यहाँ पर हल्का सा भून चुका था तो इसमें मैंने एक टमाटर चॉप कर कर रखा था, इसको भी ऐड कर लिया है मैंने। और यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें सोया सॉस ऐड कर रही हूँ और विनेगर इसमें हम ऐड करेंगे, बस थोड़ा ही सा, ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे। तो ये विनेगर है, इन सबको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे एक में। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टोमेटो केचप डाल दिया हुआ है और इसी के साथ हम इसमें हल्का सा नमक ऐड कर रहे हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि पास्ता उबालते समय भी मैंने थोड़ा सा पास्ता में नमक डाला हुआ था। तो ये देखिए हो चुका है, भुना चुका है ये जो प्याज व्याज था। इसमें अब हम पास्ता को ऐड कर लेंगे। और याद रहे पास्ता को जब आप छान रहे हैं तो उसको ठंडे पानी से वॉश ज़रूर करें। ठंडे पानी से धो देने से होता है कि पास्ता एक दूसरे में चिपकता नहीं है, देख सकते हैं आप सब। और इस सबको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे हम यहाँ पर और एक दो मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे इसके साथ में। और यहाँ पर टेस्ट के लिए हम थोड़ा सा मैगी मसाला ऐड करेंगे इसमें। हमारे बच्चे लोग को मैगी का मसाला मतलब ज़्यादा टेस्ट अच्छा लगता है, इसके वजह से मैं मैगी मसाला ज़्यादा यूज़ करती हूँ।
इसको बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप सब फाइनल लुक पास्ता का यहाँ पर मैंने प्लेट में निकाला हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप लोग को हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा, प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।